तो दोस्तों एक तरफ है श्रेयस अय्यर तो एक तरफ है हार्दिक पांड्या। आईपीएल 2024 का मैच नंबर 51 खेला जाएगा Kolkata Knight Riders versus Mumbai Indians के बीच में। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोनों टीमों के प्लेइंग 11 के बारे में। टॉप थ्री ऐसी बोल्ड प्रेडिक्शंस इस मैच के बारे में आपको बताने वाला हूं जो कि इस मैच में सही हो सकती है। साथ ही साथ दोस्तों कौन सी टीम जीतेगी ये भी बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इसी तरीके के अच्छे अच्छे वीडियोस इस चैनल पे आते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम प्लेइंग 11 की बात करते हैं। मुंबई इंडियंस की बात करें तो देखिए दोस्तों मेरे हिसाब से जो है ओपनिंग के लिए रोहित शर्मा और ईशान किशन खेलेंगे। नंबर तीन पे सूर्य कुमार यादव, नंबर चार पे तिलक वर्मा, नंबर पांच पे दोस्तों मेरे हिसाब से हार्दिक पांड्या, नंबर छह पे टिम डेविड, नंबर सात पे मोहम्मद नबी, नंबर आठ पे जो है पीयूष चावला, नंबर नौ पे दोस्तों नुवन तुषारा, नंबर दस पे दोस्तों मेरे हिसाब से गिराल्ड क्वाइटजी, नंबर ग्यारह पे जो है मेरे हिसाब से बुमराह। तो देखिए दोस्तों मेरे हिसाब से ना चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से चेंजेस नहीं होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये आपकी बेस्ट प्लेइंग 11 है इस सीजन की। लेकिन दोस्तों आप मैचेस हार रहे हैं, अब उसमें कुछ कैचेस छोड़ देते हैं आप, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये प्लेइंग 11 इस मैच के लिए रहे। तो देखते हैं चेंजेस होंगे या नहीं। इंपैक्ट प्लेयर की अगर मैं बात करूं तो नेहल वधेरा जो है किसी भी बॉलर की जगह बैटिंग के वक्त खेलेंगे, और जब बॉलिंग होगी तो मेरे हिसाब से जो है कोई ना कोई बॉलर जो है इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर जो है खेलने वाला है। तो ये एक चेंज हो सकता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के प्लेइंग 11 की, जो कि होम टीम है। तो देखिए दोस्तों मेरे हिसाब से ना कोलकाता नाइट राइडर्स के जो ओपनर्स है फिल सॉल्ट और सुनील नारायण हमेशा की तरह ओपनिंग के लिए आएंगे। नंबर तीन पे दोस्तों रघुवंशी, अब रघुवंशी नीचे भी आ सकते हैं, कुछ कहा नहीं जा सकता। नंबर चार पे दोस्तों वेंकटेश अय्यर, नंबर पांच पे श्रेयस अय्यर, नंबर छह पे दोस्तों रसल, नंबर सात पे दोस्तों मेरे हिसाब से रिंकू सिंह, नंबर आठ पे दोस्तों रमनदीप सिंह, नंबर नौ पे मिचेल स्टार्क, नंबर दस पे दोस्तों हर्षित राणा और नंबर ग्यारह पे वरुण चक्रवर्ती। देखिए चेंजेस होंगे। वैभव अरोरा जो है मेरे हिसाब से किसी की जगह खेल सकते हैं या फिर इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर वो इस मैच में खेल सकते हैं। अब एक तो कोई बैट्समैन जो है बैटिंग के वक्त खेलेगा और ये बॉलिंग के वक्त खेल सकते हैं। मुझे नहीं लगता और कोई चेंज जो है प्लेइंग 11 में हो सकता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं टॉप थ्री बोल्ड प्रेडिक्शंस की। देखिए ये सबसे बड़े पॉइंट्स है। पहली जो बोल्ड प्रेडिक्शन है इस मैच के लिए मेरी वो है रोहित शर्मा का बैट जो है चलेगा इस मैच में, और दोस्तों मेरे हिसाब से वो 50 से ज़्यादा रन्स बना ही देंगे। अगर वो नहीं चलते तिलक वर्मा तो कम से कम 50 से ज़्यादा रन्स बनाएंगे। दोनों में से कोई ना कोई एक बैट्समैन चल ही जाएगा। लेकिन रोहित शर्मा पे आप मेरे हिसाब से थोड़ा सा मतलब भरोसा रख सकते हैं इस मैच में, क्योंकि जब जब वो कोलकाता में आते हैं तो अच्छा फॉर्म रहता है उनका, और इस सीजन थोड़ा अच्छा भी फॉर्म है उनका। तो मुझे ऐसा लगता है कोलकाता नाइट राइडर्स के सामने अच्छे से इनिंग मतलब खेल सकते हैं, और मुझे ऐसा लगता है कि इस मैच में जो है काफ़ी बढ़िया रन बना सकते हैं। ये पिच जो है उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है, जब भी वो कोलकाता में आते हैं तो काफ़ी बढ़िया अपना फॉर्म दिखाते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया।
और दोस्तों इस साल तो फिर ये बैटिंग की पिच हो चुकी है, तो मुझे ऐसा लगता है इस मैच में ये चल सकते हैं। और दोस्तों बात करते हैं सेकंड BOLD PREDICTION की। तो देखिए दोस्तों मुझे लगता है सुनील नारायण इस मैच में चलेंगे। अब ये बताने की ज़रूरत नहीं है आपको किस तरीके से उनकी बैटिंग रहती है, बॉलिंग रहती है, और चार ओवर्स तो वो करते ही है, लेकिन सबसे बड़ी उनकी जो बात है वो है रन्स न देना। तो ये रन्स काफ़ी ज़्यादा कम देते हैं। और दूसरी बात तो ये है कि इनकी बैटिंग बहुत बढ़िया होती है, अगर ये चल जाते हैं बहुत बढ़िया चलते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है इस मैच में ये चलेंगे कम से कम तीस से ज़्यादा रन और साथ ही साथ जो है एक से ज़्यादा विकेट इस मैच में ले सकते हैं। तो दोस्तों थर्ड और लास्ट BOLD PREDICTION की बात करता हूँ जो कि होने वाली है हाई स्कोरिंग मैच। मुझे ऐसा लगता है ये हाई स्कोरिंग मैच होगा और जहाँ तक हमने देखा इस पिच के ऊपर जो है जो पहले बैटिंग करता है वो सबसे ज़्यादा रन बनाता है, बस दिल्ली कैपिटल्स ने नहीं बनाए। अब यहाँ पर दो सौ साठ चेज हो जाते हैं, तो इसी से आप समझ सकते हैं, ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे। और मुझे ऐसा लगता है ये हाई स्कोरिंग मैच होगा ही। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कौन इस मैच को जीतेगा। तो देखिए मुझे ऐसा लगता है कि कोलकाता नाइट राइडर्स इस मैच को जीत जाएंगे, क्योंकि दोस्तों होम ग्राउंड उनका है। मुझे ऐसा लगता है अगर केकेआर जो है चेज करेगा तो इस मैच को जीत जाएगा। तो मैं तो अभी बता रहा हूँ केकेआर जीतेगा, लेकिन अगर मुंबई इंडियंस चेज करती है तो वो जीत सकती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है फिर थोड़ी सी केकेआर मुझे वीक दिखती है, क्योंकि वो रन्स नहीं रोक पाते हैं और फिर वो दो सौ से ज़्यादा भी रन्स अगर बना दे तो वो दे ही देते हैं उनके बॉलर्स। तो ये देखने वाली बात होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.